वेल्कम टू सुमय्या इंग्लिश फ्राइमरी स्कूल सबजेक हिंदी स्टैंडर फिफ्थ हिंदी सुलब भारती पाचवी कक्षा पढ़ो और अनुलेखन करो ब चुक चुक गाड़ी पढ़ना है और अनुलेखन करना है अनुलेखन मिन्स जिस तरह से चुक चुक गाड़ी एक नाम दिया गया है ऐसे ही चुक चुक गाड़ी को और दूसरे वर्ड में क्या कहा जाता है जैसे चुक चुक गाड़ी ट्रेन हम कहते है रेल गाड़ी कहते है मराठी में आप गाड़ी कहते है उसे कहा जाता है अनु Lekhal रविवार का दिन था पाटशाला में छुट्टी थी रविवार का यूँ संडे का दिन था स्कूल में छुट्टी थी आसपास के बच्चे इखटे हो गए आसपास में रहने वाले जितने भी बच्चे थे वो इखटा हो गए वर्ष उनमें सबसे बड़ा था वर्ष याने year वो सबसे बड़ा था उसने कहा चलो चुक चुक गाड़ी खेलते है उसने कहा कि चलो हम एक गेम खेलते है जिसका नाम है चुक चुक गाड़ी सबी बच्चे उचल पड़े सबी बच्चे ये सुनकर उचल पड़े वर्ष ने कहा, वर्ष ने क्या कहा, पहले मैं हाजरी लूगा, पहले मैं हाजरी लूगा, हाजरी मिन्स स्कूल में टीचर्स हमारी जैसे अटेंडन्स लेती है, वैसे ही वर्ष ने कहा, पहले मैं हाजरी लूगा, सभी एक, दो, तीन बोलो, सभी लोग एक, दो, तीन बोलो, ये गेम स्टार्ट करने के पहले हम भी ऐसे ही करते हैं, जब गेम स्टार्ट करते हैं, तो हम एक, दो, तीन बोल के ही आगे स्टार्ट करते हैं, वैसे ही वर्ष ने भी उन बच्चों से कहा, हाजरी में 1 से 24 तब उपस्तित थे, हाजरी में कितने लोग पस्तित थे, एक से 24, 1 to 24, वर्ष बोला, वर्ष ने कहा, क्या, मेरा क्रमांग 25 हुआ, वो बोल रहा है कि मेरा नमबर कौन सा है, 25, अब मैं सबको संख्या के अनुसार नाम दूगा, अब मैं सबको नमबर के हिसाब से नाम दे दूगा, सभी एक पंक्ती में खड़े हो जाओ, सभी कतारों में खड़े हो जाओ, पंक्ती मिन्स कतारों में, लाइन से जिसे हम कहते हैं, उसने निम्न प्रकार से नाम दिये, उसने जो नाम दिये, वो एक अलग तरीस से दिये थे, यह हम देखेगे आगे, उसने कैसे कैसे नाम दिये, एक चैत्र, आठ कार्तिक, पाच श्रावन, दो वैशाक, साथ आश्वीन, चार आशाड, अठारा आगेन्य, छ भाद्रपद, दस पौश, पंद्र नैरुत्र, एकिस पशिम, बाईस उत्तर, तेज दक्षिन, सत्रह वाईवाईव, नौ, अग्रह हारण, बारह फालगुन, तीन जेस्ट, सोल इशान्य, चौदह आकाश, ग्यारह माग, तेरह इंद्रधनुष, उन्निस बादल, चोविस धर्ती, बीस पूर्व, वर्ष इंजन बन गया, वर्ष क्या बना, इंजन बन गया, जो में डिबबा होता है, ट्रेन का, इंजन वो वर्ष बन गया, सभी बच्चे उल्टे क्रम से अपना क्रमांक और नाम बोलते हुए इंजन के पीछे जुड़ते गये, सभी बच्चे उल्टे क्रम से अपना क्रमांक और नाम बोलते हुए, उल्टे क्रम से याने उल्टे सिरे से वो लोग अपना नंबर बोलते हुए इंजन के डिबबे के साथ जुड़ गये, बाद में छे बच्चे और जुड़ गये, और बाद में छे बच्चे और आ गये, और उनसे जुड़ गये, इस तरह शुरू हो गया चुक-चुक गाड़ी का खेल, इस तरह स्टार्ट हो गया क्या चुक-चुक गाड़ी का ये गेम, तुम सब भी चुक-चुक गाड़ी का खेल खेलो वो कहरा है कि आप लोग भी ये चुक चुक गाड़ी का जो गेम है वो खेलो यह खेल गर्मी वर्षा सर्दी हर मौसम में खेल सकते हो वो बता रहा है वर्ष बता रहा है कि ये जो गेम है वो हर मौसम में खेल सकते कौन कौन से मौसम तीन प्रकार के होते हैं कौन कहते हैं summer, winter, monsoon वैसे ही बोल रहा है वो कि ये तीनों मौसम में गेम खेला जा सकता है थैंक यू